आज के वीडियो में हम commerce sem 5 third chapter marketing decision part 2 के सेकेंड क्वेश्चन को स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें दो कॉन्सेप्ट आएंगे बस। That first one is first one is promotion and second one is IMC. IMC का full form integrated market concept होता है, ठीक है। तो इसके पहले ऑलरेडी मैंने थर्ड चैप्टर पे, सेकंड चैप्टर पे और फर्स्ट चैप्टर पे भी वीडियोस बना रखे हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। प्लीज़ उन्हें ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, फिर इस वीडियो पे कंटिन्यू कीजिए। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा आएगा for the second question, that is promotion और उसके एलिमेंट्स को एक्सप्लेन करना हो। तो प्रमोशन का यहाँ पे क्या है कॉन्सेप्ट, मतलब कि आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करना, लोगों में उसकी चर्चा कर दे, मतलब इतना फेमस कर देना, उसकी अवेयरनेस को बढ़ाना, ताकि अल्टीमेटली कंज्यूमर क्या करे, उसी चीज़ को खरीदे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा कॉन्सेप्ट के तौर पे कि ये एक एलिमेंट है ऑफ मार्केटिंग मिक्स का, जो कि मैंने आपको बताया ऑलरेडी। मार्केटिंग मिक्स में चार एलिमेंट्स होते हैं, that is four P's, product price, product price place and last one is promotion. Place यानी कि फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन उन्होंने कर लिया है, प्राइसिंग भी कर लिया, प्रोडक्ट का भी एक्चुअल में क्वेश्चन था बट मैंने वो स्किप करके दूसरा क्वेश्चन कराया, ठीक है। बट प्रोडक्ट इज समथिंग जो ऑफर होता है मार्केट में, वो चीज़ है, वो अगर आपको उस पर वीडियो चाहिए तो उसके लिए मुझे कमेंट कर दीजिएगा। तो product is an important element of marketing mix. Promotion mix is also called as communication mix. Communication, promotion के थ्रू ही जो कंज्यूमर है वो जान पाता है कि प्रोड्यूसर का प्रोडक्ट क्या है, या फिर पर्टिकुलरली प्रोडक्ट है क्या एक्चुअल में, किस बारे में है, इसके फीचर्स क्या है, इसे क्यों खरीदूं वगैरह वगैरह, और क्या ये मेरे नीड्स, जो मेरे डिज़ायर्स हैं उन्हें उन्हें फुलफिल कर सकता है, क्या ये मेरे एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए इसे क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन मिक्स भी कहते हैं, ठीक है। Product mix consist various elements that informs and includes the customers to buy the product. मतलब कि कस्टमर्स को इन्फॉर्म करना कि क्यों, मतलब ये प्रोडक्ट आ गया है मार्केट में, या फिर ये प्रोडक्ट एग्जिस्ट करता है वगैरह वगैरह, ठीक है। और इंट्रोड्यूस करना या फिर बताना वगैरह वगैरह सब कुछ है जो कि कस्टमर्स को देता है ये product promotion about the product, ठीक है, जिससे वो उस प्रोडक्ट को बाय कर सके, ठीक है। अब इसके बाद प्रमोशन मिक्स पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो इसका इंपॉर्टेंस क्या क्या है, जो कि मोस्टली आपका मार्केटिंग वाला जो जो भी फंडा है, हम लोगों ने मार्केटिंग का फीचर्स ऑलरेडी पढ़ा है, तो वही सारे पॉइंट्स मोस्टली यहाँ पे रिपीट होने वाले हैं, ठीक है। ये देखिए, सबसे पहला है अवेयरनेस। ब्रांड के बारे में अवेयरनेस क्रिएट होगी, ठीक है, कि ये ब्रांड एग्जिस्ट करता है, इस ब्रांड का नाम है ऐसा ऐसा है, इसका लोगो ये ये है, इसके फीचर्स ऐसे ऐसे हैं, इसका पैकेट वगैरह वगैरह जो भी सब कुछ होता है एज अ एड, जो भी आपको नॉलेज मिलती है उसे ही अवेयरनेस कहते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस में आ जाएगा सबसे पहला पॉइंट।
इसके बाद है एटीट्यूड, लोगों का आपके प्रोडक्ट के प्रति जो एटीट्यूड है, पॉजिटिव एटीट्यूड या फिर नेगेटिव एटीट्यूड, यही दो चीज़ होती है। और एटीट्यूड हम लोगों ने ऑलरेडी साइकोलॉजी में पढ़ा है। एटीट्यूड मतलब कि बिलीव या फिर फील कि आपका प्रोडक्ट पर्टिकुलर उनको कैसा फील देता है, क्या वो प्रोडक्ट उनके लिए यूजफुल फील होता है या फिर यूजलेस है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो मतलब ये अवेयरनेस के थ्रू ही वाला एक पॉइंट है एटीट्यूड का भी, उसका आप अलग से एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। ब्रांड लॉयल्टी यानी कि जो आपके हम लोगों ने रिटेंशन वाला पॉइंट पढ़ा था, ठीक है, आपके जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी ब्रांड लॉयल्टी यानी कि उसे री रिपीट परचेस करना by the customers, old customers, इसे कहते हैं ब्रांड लॉयल्टी। तो ये चीज़ें भी हो जाएंगी प्रमोशन के थ्रू, ठीक है। Brand image that is corporate image भी कह सकते हैं आप, ये भी हम लोगों ने मार्केटिंग पढ़ा, सेम पॉइंट है। Counter competitors claim that is आप कह सकते हैं कॉम्पिटिटिव एडवांटेज या फिर हेल्प्स टू फेस कॉम्पिटिशन वाला पॉइंट यहाँ पे आप लगा सकते हैं, ठीक है। हेल्प इन फेसिंग कॉम्पिटिशन है, फेस कॉम्पिटिशन, ठीक है, सेम पॉइंट। और वो ब्रांड इमेज वाला सेम यहाँ पे कॉर्पोरेट इमेज भी एक पॉइंट दिया गया। तो ब्रांड इमेज मतलब प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट की इमेज, प्रोडक्ट का गुडविल, कॉर्पोरेट इमेज यानी कि आपकी कंपनी का गुडविल, ठीक है। एजुकेटिंग द कस्टमर्स, वो अवेयरनेस वाला सेम पॉइंट है। यहाँ पे देखिए सारे पॉइंट मोस्टली घुमा घुमा के सेम बताया जा रहा है, तो आप पर्टिकुलर अगर भूल जाए तो उसी पॉइंट को अगर आप नए हेड पॉइंट से एक्सप्लेन करते जाएंगे कोई मार्क्स नहीं कटेंगे आपके, क्योंकि आप यहाँ पे सामने सामने देख सकते हैं। तो प्रमोशन का पॉइंट इतना ईजी है, इसलिए मोस्टली यहाँ पे प्रमोशन को छोड़ के IMC that is integrated marketing concept वाला एक पॉइंट यहाँ पे पूछा जाता है कि एलिमेंट्स आप देख सकते हैं, एक्सपेंशन ऑफ मार्केट, बिजनेस का प्रॉफिट मेकिंग में हेल्प करता है वगैरह वगैरह, provides information, educating, awareness, same point वापस से यहाँ पे रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इसे छोड़कर एलिमेंट्स तो आपको पूछे नहीं जाते, ठीक है। तो एलिमेंट का कॉन्सेप्ट आप थोड़ा स्किप कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर आपको पढ़ना है तो आप नॉर्मल एक बार खुद से पढ़ेंगे। ऑल एंड ऑल एडवर्टाइजमेंट के ही पॉइंट्स को यहाँ पे अलग अलग वे से किस तरह से एक्सप्लेन किया था उसे बताया गया, ठीक है। हम आईएमसी पर चढ़ते हैं, ठीक है। तो IMC that is integrated marketing communication, ठीक है। तो इस, इसका फुल फॉर्म यही है, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन। ये कम्युनिकेट करना, उसके जो मार्केटिंग, मार्केट के लोग हैं, इंटीग्रेटेड मार्केट, मार्केट के जो चीज़ें हैं उसे कम्युनिकेट, कम्युनिकेट करना, लोगों तक पहुंचाना। Integrating all the methods of brand promotion to promote a particular product और सर्विस अमंग टारगेट कस्टमर्स। अब यहाँ पे सिर्फ कस्टमर लिखेंगे कोई बुरी बात नहीं है, यहाँ पे क्या लिखा है स्पेसिफाई करने के लिए कि जो टारगेट कस्टमर्स है, जिन्हें मुझे पर्टिकुलरली अपना प्रोडक्ट बेचना है, मुझे बाकियों से क्या मतलब, ठीक है, मैं उन तक कम्युनिकेट, उन्हें कम्युनि-, उनसे कम्युनिकेट करूं, उनसे बातचीत करूं, बातचीत वाला कम्युनिकेट नहीं, अपने प्रोडक्ट का अवेयरनेस बढ़ाना, उन्हें उस फायदे समझाना, प्रोडक्ट के बारे में सारी डिटेल्स देना, ठीक है। तो इसे कहते हैं इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन, ठीक है।
कॉन्सेप्ट है ये एक्चुअल में ऐसा, इसे कम्युनिकेशन कहते हैं, ठीक है। तो विलियम स्टैंडर्ड ने इसे किस तरह से डिफाइन किया है, as element is an organisation marketing mix that is used to inform, persuade and remind the product market sorry regarding the organization and और इट्स प्रोडक्ट। मतलब कि कंपनी को, कंपनी का जो प्रोडक्ट है उसे लोगों के दिमाग में बनाए रखना, उसके बारे में बार-बार समय-समय पर बताते रहना, ताकि क्या है कि अगर कस्टमर कोई प्रोडक्ट मतलब उस प्रोडक्ट को खरीदने जाए या फिर उस जैसे कि एक साबुन खरीदने गया तो मैं उस पर्टिकुलर ब्रांड का ही प्रोडक्ट खरीदूं, लक्स का ही सोप खरीदूं, मुझे सिंथॉल खरीदना है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, अरे यार कोई तो नाम था मुझे याद है लेकिन मुंह पे नहीं आ रहा, तो क्या, क्या करेगा वो सेलर, वो तो बोलेगा भाई नाम बताओ ना, नाम तो पता ही नहीं है। तो क्या है प्रमोशन इस चीज़ में आपको हेल्प करता है उसका नाम बार-बार याद करने में, ठीक है। उस प्रोडक्ट का नया, नया कोई प्रोडक्ट आया, उसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट कंपनी का कुछ नया प्रोडक्ट आ गया, ठीक है, सिंथॉल का एक और नया साबुन आ गया, नया टाइप का साबुन आ गया, ठीक है, लक्स का कोई नए वैरायटी वाला साबुन आ गया, तो ये बात कौन बताता है, प्रमोशन, ठीक है। प्रमोशन के थ्रू ये सब चीज़ें हो पाती है, ठीक है। आईएमसी सॉरी यहाँ पे कह सकते हैं इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन, ठीक है। इसके फीचर्स क्या क्या है, ये एक प्रोसेस है, फीचर्स यानी कि खासियत है, ठीक है। तो क्या है, ये एक प्रोसेस है, ठीक है, of identifying target audience, same marketing वाला पॉइंट आएगा। डिटर्मिनिंग कम्युनिकेशन ऑब्जेक्टिव, जो आपका कम्युनिकेशन का, आप अपने मार्केट से, अपने कंज्यूमर से क्यों कम्युनिकेट करना चाहते हैं, आपको अपने नए प्रोडक्ट्स को इंट्रोड्यूस करना है, प्रोडक्ट के लिए आपको वो जो ब्रांड लॉयल्टी है उसे रिटेन करना है, मतलब आपके कस्टमर्स बार बार आप ही के प्रोडक्ट को परचेस करें, आपको अपने कंपनी का प्रॉफिट मेकिंग करना वगैरह वगैरह। यहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें दी गई, ये आप खुद से एक्सप्लेन कर सकते हैं, आपका जो भी मेन ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, तो ये यहाँ पे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। Brand creating awareness, developing attitude, brand image बढ़ाना, ब्रांड लॉयल्टी बढ़ाना, सेम ऊपर वाली चीज़ें भी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो ये एक प्रोसेस है किस बारे में, आइडेंटिफाई करना उन जो का आपको क्यों आया, कम्युनिकेट करना है अपने कस्टमर से, वो सब चीज़ों को पहले आप डिसाइड कर लीजिए, ठीक है, प्रोसेस में, ठीक है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है। इसके बाद ये कंटिन्यूस होता है, हर मार्केटिंग फीच फंक्शन कंटिन्यूस ही होता है हमेशा, वो बार बार लगातार होते रहेगा। एलिमेंट्स ऑफ आईएमसी सेम जो हम लोगों ने प्रमोशन के आईएमसी है, मैंने एक्चुअल में स्किप किए क्योंकि वो यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं, और सेम प्रमोशन और आईएमसी के जो भी एलिमेंट्स है वो प्रमोशन दोनों भी सेम है, ठीक है। तो प्रमोशन का लिखिए फीचर्स, सॉरी एलिमेंट्स, या फिर आप आईएमसी का लिखिए, दोनों भी सेम टू सेम है, एज इक्वल। पब्लिसिटी करना, एडवर्टाइजमेंट करना, सेल्स प्रमोशन, सेल्समैनशिप, स्पॉन्सरशिप, ठीक है। स्पॉन्सरशिप मतलब वो जो शोज में हेड टाइटल्स के लिए अमाउंट पे कर किया जाता है, पब्लिक रिलेशनशिप बनाना, packaging के थ्रू ये सब किया था। मैंने आपको बताया packaging हम लोगों ने पॉइंट पढ़ा था कि एकदम अच्छे से पैकेट को बनाए रखना ताकि उसके सारे इन्फॉर्मेशन भी मिले और इतना अट्रैक्टिव लगे कि लोगों के दिमाग में वो छप जाए कि भाई मुझे यही प्रोडक्ट परचेज करना, मुझे बार बार यही प्रोडक्ट परचेज करना, मुझे लगातार यही प्रोडक्ट परचेज करते रहना है वगैरह वगैरह। Participation in fair trade, trade fairs and exhibitions, मतलब कि जो मेले, मेला होता है, फेयर्स माने मेला, गांव के मेले, शहरों के मेले, और एग्जीबिशन यानी कि जो बोली लगने वाली जगह होती है वहाँ सब पे भी अपना जो प्रोडक्ट है उसे आप उसके थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हैं। क्रिएटिविटी, कुछ क्रिएटिव, कुछ अलग आप अगर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स में, ठीक है, तो उसके थ्रू भी आप कम्युनिकेट कर सकते हैं अपने जो कस्टमर्स हैं उनको, ताकि वो आपके प्रोडक्ट्स को बाय कर सकें। आर्ट एंड साइंस है ये। ऑडियंस, एक टारगेट और ऑडियंस होती है हर चीज़ में मार्केटिंग में। आपको पत, हम लोग ने पढ़ा कि एक टारगेट ऑडियंस होती है जिससे हमें कम्युनिकेट करना है। जैसे कि हमने हमारा प्रोडक्ट बनाया है बच्चों के लिए, तो हमें बच्चों जो हमारे टारगेट ऑडियंस क्या है वो होते हैं बच्चे, तो उन्हें टारगेट करके उन्हें अपने प्रोडक्ट को सेल करना है, किस तरह से सेल करना है, कैसे उन तक बा, बात पहुंचानी है वगैरह वगैरह। तो उसके लिए जो राइट चीज़ें चूज़ की जाती है वो आईएमसी के अंदर आती है। इन्फ्लुएंस डाइवर्स ग्रुप, ये सब पॉइंट आप खुद से एक्सप्लेन कर सकते हैं। डाइवर्स मतलब फैला हुआ ग्रुप जो है, ठीक है। इसका स्कोप क्या है? स्कोप में आता है पब्लिसिटी एंड मीडिया रिलीज, मतलब ये सब वेज हैं जिनके थ्रू ये सब चीज़ की जाती है, जो कि एलिमेंट्स वाले पॉइंट्स आते हैं मोस्टली। यहाँ पे देखिए एडवर्टाइजिंग इंक्लूडिंग वेबसाइट्स, ऑनलाइन भी लोग अपने अपने जो वेबसाइट्स हैं उनके थ्रू प्रमोशन करते हैं, जो कि देखिए एलिमेंट्स हम लोगों ने पढ़ा वही सारी चीज़ें, प्रमोशन के एलिमेंट्स, आईएमसी के एलिमेंट्स और आईएमसी का स्कोप, सब कुछ एक ही है, ठीक है। सेल्स प्रमोशन देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, sales promotion involves various tools such as effective after sale services, branded product, वो प्रोडक्ट ब्रांडेड होना चाहिए, डिस्काउंट प्रोवाइड कीजिए, एक्सचेंज ऑफर्स, ये सब बहुत सारे वेज होते हैं, ठीक है, जिसके थ्रू आपके सेल्स को प्रमोट, आपके सेल्स प्रमोट होते हैं। डिस्काउंट दे दिया, फ्री सैम्पल्स बांट दिए, ठीक है, प्रोडक्ट अच्छा है, प्रोडक्ट की क्वालिटी बेटर है, ठीक है, तो ये सब वेज होते हैं सेल्स प्रमोशन के लिए, ठीक है। ये आप एलिमेंट्स में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, ये आप स्कोप में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है, ये आप प्रमोशन के एलिमेंट्स और स्कोप्स में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। Sales promotion, salesmanship, publicity, public relationship, यही सारे पॉइंट्स देखिए यहाँ पे प्रमोशन में सब कुछ रिपीट हुआ है, ठीक है। स्पॉन्सरशिप मैंने आपको बताया, personal selling, one to one selling वाला होता है, फेस टू फेस, देखिए वही फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन वाली चीज़ हो गई, ठीक है। पैकेट इतना अच्छा रखिए, दैट इज packaging वाला पॉइंट आ गया, ठीक है। तो आईएमसी का जो स्कोप है सेम टू सेम एलिमेंट्स वाले पॉइंट ही है सर, ठीक है, बस यहाँ पे घुमा फिरा के बताया गया है। पब्लिक रिलेशनशिप कैंपेन्स, ठीक है, कैंपेन्स कुछ जुड़े होते हैं for the society welfare, कस्टमर्स को सेटिस्फाई सेटिस्फाई करने के लिए कस्टमर सोचेगा अरे भाई ये लोग कितना दान धर्म करते हैं वगैरह वगैरह। सोशल मीडिया के थ्रू, ट्रेड एंड फेयर्स, वही सारे पॉइंट्स यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। और ग्रेट इंपैक्ट में भी आप मार्केटिंग वाला ही पॉइंट यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ऑल इन ऑल सब कुछ यहाँ पे घुमा फिरा के ही कहा गया है। आपको बस एक बार नॉर्मल रीड करने की ज़रूरत है किताबों को, और कुछ भी नहीं है। तो होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हाँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें।